नमस्ते बच्चों, आज हम चार तक गिन्ना और जोड़ना सीखेंगे बच्चों, हम पहले इस तरह से चार जुड़े वर्ग बनाएंगे अब हम दो फ्रेमों में इस तरह से हरे गोले बनाएंगे बच्चों, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि हमें कितने और फ्रेमों में लाल गोले बनाने होंगे ताकि सभी चार फ्रेम में गोले हों आईए देखें, एक और दो हमने दो और फ्रेमों में गोले बनाए और अब सभी चार फ्रेमों में एक एक गोला है इसे हम ऐसे भी कह सकते हैं कि दो में हमने कितनी और जोड़े ताकि कुल संख्या चार हो जैसा हमने देखा दो में दो जोड़ कुल संख्या हो गई चार अब एक और उदाहरन लेते हैं आईए एक फ्रेम में एक संत्रा बनाए हमें कितनी और फ्रेमों में संत्रे बनाने होंगे ताकि कुल चार फ्रेम में संत्रे हो आईए हम खाली फ्रेमों में एक-एक संत्रे बनाए एक, दो, तीन और अब हमारी चारों फ्रेमों में एक-एक संत्रे है इसका मतलब हमने एक में तीन जोड़े तो कुल संख्या हो गई चार बच्चो अब आपकी बारी अगर हम तीन फ्रेमों में एक-एक फूल बनाएं तो हमें कितने और फ्रेमों में फूल बनाने होंगे ताकि कुल चार फ्रेमों में एक-एक फूल हो दूसरे शब्दों में तीन में क्या जोण खुल संख्या चार होगी अपना उत्तर ढूंडे और उसे अपने दोस्तों और परिवार की साथ साजा करे बच्चों इस वीडियो में हमने इस चार तक गिनना और जोणना सीखा